Hello guys, welcome back to my YouTube channel safety management study. Guys, आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है confined Space Safety requirements. आज हम जानेंगे जब भी हमारे वर्क साइट पे confined Space एंट्री होता है या confined Space रिलेटेड कोई भी एक्टिविटी होता है तो एज ए safety ऑफिसर हमें क्या क्या इंश्योर करना होता है on site. Confined space entry से पहले या confined Space एंट्री के दौरान हमें क्या क्या चेक करना है इसके बारे में जानेंगे, जैसे कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चेक करना है, कौन कौन से इक्विपमेंट्स आपको चेक करने हैं और भी आप क्या क्या चेक कर सकते हैं, इंश्योर कर सकते हैं सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से, इसके बारे में जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट हम जानेंगे डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से आपको इंश्योर करने हैं। तो कोई भी हम एक्टिविटी करते हैं तो हमें वर्क परमिट चाहिए होता है। तो सबसे पहले हमको ये इंश्योर करना है कि जो एक्टिविटी करने जा रहे हैं उसके लिए वर्क परमिट है कि नहीं। जैसे confined Space एंट्री हो रहा है तो confined Space एंट्री के लिए वर्क परमिट है कि नहीं, और जो confined Space एंट्री का वर्क परमिट होता है उससे केवल आप confined Space में एंटर कर सकते हैं, उस पर अदर कोई एक्टिविटी नहीं करते हैं। तो अगर confined Space के अंदर कोई भी एक्टिविटी करना है, जैसे कि इंस्पेक्शन करना है, क्लीनिंग करना है या वेल्डिंग करना है, अदर कोई भी एक्टिविटी है, उसके रिगार्डिंग भी आपके पास परमिट होना चाहिए। सबसे पहले आपको confined Space एंट्री का परमिट चाहिए, उसके बाद आप जो भी अंदर में एक्टिविटी कर रहे हैं, ग्राइंडिंग कर रहे हैं या जो भी कर रहे हैं, उसके लिए एक अलग से परमिट चाहिए होगा। अगर confined Space में हॉट वर्क कर रहे हैं तो हॉट वर्क का परमिट चाहिए और कोल्ड वर्क कर रहे हैं तो कोल्ड वर्क का परमिट चाहिए। तो यहाँ पे आपको दो परमिट लेना होगा। नेक्स्ट है, जो भी आपके एम्प्लॉयज़, जो भी वर्कर्स confined Space में एंटर करेंगे, कोई भी एक्टिविटी करेंगे, उनका आपको ट्रेनिंग रिकॉर्ड चेक करना है। उन सभी का ट्रेनिंग हुआ है कि नहीं confined Space से रिलेटेड, उसके लिए आप टैग चेक कर सकते हैं या कोई आपका रिकॉर्ड है वो भी आप चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको इंश्योर करना है कि अप्रूव्ड जेएसए या रिस्क असेसमेंट है कि नहीं, एसओपी है कि नहीं। नेक्स्ट आपको ये इंश्योर करना है एनर्जी आइसोलेशन हुआ है कि नहीं विथ लोटो, यानी जो भी आपका एनर्जी है, जो भी प्रोडक्ट है जो कि confined Space में एंटर कर रहा है, वो सभी एक्सेस आइसोलेट है कि नहीं, उनमें लोटो लगा है कि नहीं, तो ये आप चेक कर सकते हैं लोटो सर्टिफिकेट से या फिजिकली भी चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है rescue plan. आपको ये इंश्योर करना है कि confined Space के लिए अप्रूव्ड rescue plan है कि नहीं। rescue plan में आप इंश्योर कर सकते हैं कि इमरजेंसी केस के लिए आपके पास क्या-क्या अरेंजमेंट्स हैं रेस्क्यू के लिए, तो ये आपका इंपॉर्टेंस है rescue plan का, आपको ज़रूर चेक करना है। rescue plan में आप क्या-क्या चेक कर सकते हैं, उसमें रेस्क्यू टीम का डिटेल दिया होगा, उनके कॉन्टैक्ट नंबर्स दिए होंगे, इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर है, कौन-कौन से सेफ्टी इक्विपमेंट्स चाहिए उसमें वो दिया होगा। rescue plan में इवैक्यूएशन प्लान होगा, एस्केप रूट होगा, ये सब आपको चेक करना है।
और आपको देखना है रेस्क्यू प्लान में जो भी क्राइटेरिया दिए गए हैं, जो भी अरेंजमेंट्स दिए गए हैं, वो फुलफिल है कि नहीं, साइट पे अवेलेबल है कि नहीं। नेक्स्ट आपको चेक करना है वेंटिलेशन प्लान। आपको देखना है कि साइट पे अप्रूव्ड वेंटिलेशन प्लान है कि नहीं। वेंटिलेशन प्लान में आपको क्या चेक करना है, आपको ये चेक करना है कि कितने सारे वेंटिलेशन दिए गए हैं, एयर मूवर दिए गए हैं, वो सारे अवेलेबल हैं कि नहीं। सपोज आपको वेंटिलेशन प्लान में दिया है कि आपके पास दो एयर मूवर आपको इंस्टॉल करना है, तो आपको देखना है कि confined Space में दो एयर मूवर इंस्टॉल है कि नहीं, और जो भी उनकी कैपेसिटी दिया गया है उसके अकॉर्डिंग वो रन रन कर रहा है कि नहीं। तो वेंटिलेशन प्लान में आपको ये चेक कर लेना है। अगर आपको रेस्क्यू प्लान का फॉर्मेट डाउनलोड करना है, एक सैम्पल डाउनलोड करना है, तो आप हमारे साइट पे विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। और यहाँ पे स्क्रीन पे भी शो हो रहा है, इस वेबसाइट पे आप जाके रेस्क्यू प्लान डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट हो गया, ये सारे डॉक्यूमेंट्स हो गए। अभी हम देखते हैं कुछ ऑथराइज पर्सनस होते हैं जो कि साइट पे होने चाहिए, जैसे कि रेस्क्यू टीम। रेस्क्यू टीम आपके साइट पे अवेलेबल होना चाहिए एवरी टाइम जब भी confined Space में कोई एक्टिविटी चल रहा है। नेक्स्ट है stand by man with log sheet. Stand by man होना चाहिए वहाँ पे जब भी confined Space एंट्री हो रहा है, confined Space के बाहर स्टैंड बाय मैन होना चाहिए और लॉग शीट उसके हाथ में होना चाहिए। जो भी गैंग लीडर है, सुपरवाइजर, फॉरमैन, वो भी साइट पे अवेलेबल होने चाहिए। नेक्स्ट अभी बात करते हैं कौन कौन से इक्विपमेंट्स होने चाहिए। जैसे कि रेस्क्यू इक्विपमेंट में आता है rescue tripod, fall arrester, full body harness, stretcher, scuba. ये सारे इक्विपमेंट साइट पे अवेलेबल होना चाहिए एज पर रेस्क्यू प्लान। तो आपको चेक करना है कि रेस्क्यू प्लान में कौन कौन से इक्विपमेंट्स दिए हैं और वो अवेलेबल हैं कि नहीं। नेक्स्ट है first aid kit. First aid kit भी साइट पे अवेलेबल होना चाहिए। अगर कोई वर्कर ट्रेंड नहीं है, confined Space से अवेयर नहीं है, आप उसे अवेयर कर सकते हैं, ट्रेन कर सकते हैं। उसके ट्रेनिंग में आप क्या क्या टॉपिक्स इंक्लूड करेंगे, तो सबसे पहले आप उसको बता सकते हैं what is confined space, यानी confined Space क्या है, उसको एग्जांपल से समझाइए, उसके बारे में आप उसको बताइए। Confined Space में क्या क्या हैजर्ड्स होते हैं, क्या क्या हैजर्ड्स का वो सामना कर सकता है, इसके बारे में बताइए। उसके लिए क्या क्या वो सेफ्टी मेजर्स लेगा, सेफ्टी प्रिकॉशंस क्या क्या हैं, उसके बारे में बताइए। जिस confined Space में काम करने जा रहे हैं उसमें क्या मटेरियल स्टोर था, उसके क्या क्या हैजर्ड्स हैं, उसके बारे में बताइए। EmergencyResponse के बारे में बताइए। जो भी वहाँ की इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर है वो कहाँ पे मिलेंगे, किससे कॉन्टैक्ट करना है, ये सारे कुछ बताइए। नियरेस्ट कॉल पॉइंट कौन सा है, सेफ्टी शावर कहाँ पे है, असेंबली एरिया कहाँ पे है, ये सब डिटेल उसको आपको देना है। तो ये एक शॉर्ट डिटेल था, जब भी आप confined Space एंट्री करा रहे हैं, एक्टिविटी देख रहे हैं, तो आपको क्या क्या सेफ्टी requirements चेक करने हैं, इसके बारे में आपको मैंने बताया। ये क्वेश्चन आपसे इंटरव्यू में पूछा जा सकता है, तो इसको आप याद रखें।